हेलो दोस्तों, मैं हूं शशांक और आज आपके लिए लाया हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज जो कि है प्रैक्टिस सेट की। सो, आज हम लोग पहले gs का देखेंगे, फिर इसके बाद करंट अफेयर और कुछ हिंदी के क्वेश्चंस देखेंगे जो UPSSSC-PET के लिए और UPSI के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, तो चलिए पहला स्टार्ट करते हैं। प्रैक्टिस नंबर, प्रैक्टिस सेट नंबर वन है gs का। ठीक, तो पहला क्वेश्चन है हमारा, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम था। ऑप्शन है हमारे पास रेगिस्तान का टीला, नदी मुख भूमि का टीला, मृतकों का टीला या जीवन का टीला। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन से मृतकों का टीला। ठीक है, मोहनजोदड़ो जिसकी सिंधी भाषा में अर्थ मृतकों का टीला होता है, इसकी खोज सर्वप्रथम वर्ष 1922 में राखाल दास बनर्जी ने की थी। ठीक है, तो याद रखिएगा सिंधी भाषा में क्या बोलते हैं और कब हुई थी इसकी खोज और किसने करी है खोज। ठीक, तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट। सेकंड क्वेश्चन में देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? ऑप्शन है प्राकृत पाठ में, पाली पाठ में, संस्कृत पाठ में या चित्रलेखीय पाठ में। इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन पाली पाठ में। ठीक है, अब पाली पाठ से कुछ इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं। प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना पाली पाठ में की गई थी। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पाली उस समय आम जनों की भाषा थी, उस टाइम आम जनों की भाषा थी। बाद में बौद्ध धर्म ग्रंथ संस्कृत में लिखे गए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया? ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी, ग्यासुद्दीन तुगलक और मोहम्मद बिन तुगलक, सॉरी ग्यासुद्दीन खिलजी है, फिर है मोहम्मद बिन तुगलक है, फिर कुतुबुद्दीन मुबारक है। इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन से अलाउद्दीन खिलजी। फिर इसका कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी ने खलीफा के अधिकारों को मानने से इनकार कर दिया था, जबकि कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने स्वयं को खलीफा घोषित करा था। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि स्वयं को खलीफा किसने घोषित करा था, तो आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। ठीक, नेक्स्ट है क्वेश्चन, शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा? ऑप्शन है चार बार, एक बार, तीन बार, दो बार। इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन दो बार। छत्रपति शिवाजी 1627 से लेकर 1680 ईस्वी तक ने सूरत को दो बार लूटा। प्रथम बार लूटा था 1664 में और दूसरी बार अक्टूबर 1670 में। ठीक है, तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिपाही विद्रोह की शुरुआत कहां से हुई थी? ऑप्शन है राजकोट, चंपारण, बरेली और मेरठ।
इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, मेरठ से स्टार्ट हुआ था। भारत में सिपाही विद्रोह की शुरुआत अठारह सौ सत्तावन में मेरठ में हुई थी। यह ब्रिटिश शासन के विरुद्ध एक सशस्त्र विद्रोह था, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन है श्रीमती एनी बेसेंट, श्रीमती सरोजनी नायडू, श्रीमती नेली सेनगुप्ता और अरुणा आसिफ अली। आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, श्रीमती एनी बेसेंट, ठीक है। और इस पे देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो थी श्रीमती एनी बेसेंट थी। उन्हें वर्ष 1917 में कलकत्ता के, कलकत्ता में इस पद के लिए चुना गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा डेट कब, कब किस ईयर चुना गया था और कौन से अधिवेशन में, ठीक है। तो कलकत्ता वाले अधिवेशन में चुना गया था। फिर नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने वर्ष डैश में नेटाल भारतीय कांग्रेस का गठन किया। ऑप्शन है 1854, 1863, 1894, 1874। इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन 1894 में, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने 1894 ईस्वी में नेटाल भारतीय कांग्रेस का गठन किया था। यह गठन दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों के साथ हो रहे भेदभाव के विरुद्ध लड़ने के लिए गठित किया गया था, ठीक है। तो ये भी याद रखिए क्यों गठित करा गया था ये। फिर नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन भारत आया था। ऑप्शन है 1943, 1944, 1945, 1946। इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन 1946 में भारत कैबिनेट मिशन भारत आया था, ठीक है। और लॉर्ड पैथरिक लॉरेंस के नेतृत्व में 1946 के कै-, में कैबिनेट मिशन भारत आया था और इसके दो अन्य सदस्य थे स्टेफोर्ड क्रिप्स एवं ए वी अलेक्जेंडर, ठीक है। तो नाम याद रखिएगा कौन-कौन थे इस पे, Lord Pethick Lawrence, Stafford Cripps और ए बी अलेक्जेंडर। और ईयर याद रखिएगा 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आया था। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा उपन्यास भारत के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बना था? ऑप्शन है परीक्षा गुरु, आनंद मठ, रंगभूमि, पद्मा राग। इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन आनंद मठ। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित आनंद मठ उपन्यास भारत के लिए स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरित का स्रोत बना था। इसे बंगाली देशभक्त की बाइबल भी कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखिए ये भी। भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन है B R Ambedkar, C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad, doctor S Radhakrishnan. इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन सी राजा गो राजा गोपालाचारी, ठीक है। तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। तो याद रखिए स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड माउंटबेटन थे, जबकि स्वतंत्र भारत के दूसरे और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे सी राजा गोपालाचारी। ठीक है, फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन, कुल क्षेत्रफल के संदर्भ में विश्व के सबसे बड़े देशों में भारत किस स्थान पर है? ऑप्शन है सात, छह, पाँच, चार। इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन सात में। कुछ कुल क्षेत्रफल के संदर्भ में विश्व के सबसे बड़े देशों में भारत सातवें स्थान पर है, जबकि जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे स्थान पर है। और इसकी मैंने ट्रिक बनाई है, वो भी आप लोग देख लीजिएगा कि टॉप पे सात कौन-कौन से हैं। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक मोड़दार पर्वत का एक उदाहरण नहीं है? ऑप्शन है हिमालय, रॉकी, अरावली और एंडीज। आंसर हो जाएगा अरावली। अरावली सबसे मतलब कि पुरानी है श्रृंखला। फिर और इस पे कुछ पॉइंट्स है वो देखते हैं। अरावली पर्वत एक अवशिष्ट पर्वत रेजिड्यूअल माउंटेन का उदाहरण है, जबकि रॉकी, हिमालय और एंडीज पर्वत श्रृंखलाएं मोड़दार पर्वत फोल्डेड माउंटेन्स का उदाहरण है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है सुवर्णरेखा नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी या फिर कावेरी नदी। इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन सुवर्णरेखा नदी। ठीक है, तो हुंड, हुंडरू जलप्रपात सुवर्णरेखा नदी पर है या झारखंड राज्य के रा, रा, राज्य के में रांची के निकट अवस्थित है। ठीक है, तो याद रखिएगा कहाँ पे है, झारखंड राज्य में। और फिर है ग्रांड कैनियन किस नदी पर है? ऑप्शन है मिसिसिपी, कोलोरेडो, कोलंबिया या ओहारिया। आंसर हो जाएगा इसका बी ऑप्शन से Colorado Colorado. Grand Canyon संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में कोलोरेडो नदी पर स्थित है। कोलोरेडो नदी अमेरिका के पश्चिम राज्य कैलिफोर्निया में प्रभावित होती है तथा मैक्सिको से होते हुए कैलिफोर्निया की खाड़ी में प्रशांत महासागर में गिर जाती है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा 14 क्वेश्चन नंबर। अब आ जाते हैं 15 पे। निम्नलिखित में से कौन सा देश संसार में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑप्शन हो जाएगा कनाडा, दक्षिण अफ्रीका, कजाकिस्तान और यूएसए। आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन कजाकिस्तान। आप देखिए इस जो ये उत्पादक है ना, सबसे बड़े उत्पादक वर्ल्ड में कौन से देश हैं, तो इसकी भी मैंने ट्रिक बनाई हुई है, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, उसको भी आप लोग देख लीजिएगा, जिससे कि इस टॉपिक से अगर कोई क्वेश्चन आए तो गलत ना हो। ठीक है, फिर नेक्स्ट है हमारा, दुग्ध उत्पादन में संसार में भारत का कौन सा स्थान है? चौथा, तीसरा, दूसरा, पहला। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन पहला। तो ये जो दुग्ध उत्पादन उत्पादन है या भारत से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आएंगे जिसमें भारत का प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान है, इसकी भी मैं एक वीडियो बना दूंगा जो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चंस इससे काफ़ी रिपीट हो रहे हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, राजकोषीय घाटा का अर्थ क्या है? ऑप्शन है सरकार द्वारा एकत्रित कुल राजस्व, सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच अंतर, सरकार का कुल व्यय और सरकार द्वारा ली गई कुल उधार राशि। इसका ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन, ये ऑप्शन सही कर लीजिएगा, का की जगह बी होगा और इसका आंसर हो जाएगा राज्य में कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच का अंतर राजकोषीय घाटा कहलाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत में योजना आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया था? ऑप्शन है 1947, 1950, 1949 या फिर 1952। इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन 1950 में, ठीक है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं। भारत में स्वतंत्रता के पश्चात राष्ट्र का सर्वांगीण विकास करने के लिए केंद्र शासन ने 15 मार्च 1950 को योजना आयोग की स्थापना की थी। तो डेट याद रखिएगा 15 मार्च और ईयर हो जाएगा और 1950 में, ठीक है। जनवरी 2015 से योजना आयोग की जगह नीति आयोग ने ले ली थी। तो ये भी याद रखिएगा कब नीति आयोग बना था ये, तो जनवरी 2015 में। वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार एवं सीईओ हैं अभिता अमिताभ कांत, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या है, ऑप्शन है 14, 21, 20 या 12। सो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन 12। अब 12 ही बची हैं। वर्तमान में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया समेत तो कुल राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या 12 हो गई है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है ये भी याद रखिएगा। मिश्रित अर्थव्यवस्था का तात्पर्य है, ऑप्शन है लघु एवं बृहद दोनों उद्यमों की विद्यमानता, निजी एवं सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों की विद्यमानता और प्राथमिक एवं द्वितीयक द्वितीयक दोनों क्षेत्रों की विद्यमानता या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, निजी एवं सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों की विद्यमानता, ठीक है। तो ये हो गया। ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें निजी एवं सार्वजनिक दोनों क्षेत्र विद्यमान होते हैं मिश्रित अवस्था या अर्थव्यवस्था कहलाती है, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थ अर्थव्यवस्था का एक प्रमुख उदाहरण है, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, संविधान सभा में भारत के संविधान को कब अंगीकृत किया गया? ऑप्शन है 26 जनवरी 1947, 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1947, ये रिपीट हो गया है ऑप्शन, और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास।
तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत हुआ है, ठीक है, तो याद रखिएगा। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट है ये भी देख लेते हैं, इससे भी क्वेश्चन आ सकता है। भारतीय सॉरी संविधान सभा ने भारत के संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया था तथा 26 जनवरी 1950 से पूर्णतः लागू की हुआ है, ठीक है। अगर क्वेश्चन आता है अंगीकृत का तो आंसर हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और पूर्णतः लागू कब हुआ था उसका आंसर हो जाएगा 26 जनवरी और 1950 में, ठीक है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास याद रखिएगा अंगीकृत हुआ था और 26 जनवरी 1950 में पूर्णतः लागू हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वतंत्रता का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? ऑप्शन है अनुच्छेद 12 से 18, अनुच्छेद 12 से 22, अनुच्छेद 23 से 28 या फिर अनुच्छेद 29 से 50। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन 19, 19 से 22 के बीच में। अब देखिए ये पॉलिटी की जो ट्रिक है मैंने पॉलिटी वाले प्लेलिस्ट में आप लोग एक बार देख लीजिएगा, जिससे ये जितने भी आर्टिकल्स है इक्यावन तक की बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है, इससे हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन आता है, तो ट्रिक के साथ मैंने याद करवाया हुआ है। तो आप लोग एक बार वीडियो देख लेंगे तो काफ़ी चीज़ें आप लोग को याद भी हो जाएंगी और सीरियल वाइज आर्टिकल भी याद हो जाएंगी, कौन सा किस टाइम में और किस चीज़ में पूछा गया है, किस आर्टिकल में क्या पूछा गया है, ये सब, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा, लोकसभा का कार्यकाल कितनी छह वर्ष तक बढ़ाया गया? अब याद रखिए कि ये क्वेश्चन पूछा गया लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष कितनी बार बढ़ाया गया है, ठीक है, बढ़ाया गया था लगा यहाँ पे, याद रखिएगा था है ये। ऑप्शन हो जाएगा एक बार, दो बार, तीन बार या कभी भी नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा का कार्यकाल अब तक केवल एक बार बढ़ाया गया है 1975 में, ठीक है, घोषित आपातकाल के दौरान पांच से छह से बढ़ाकर छह वर्ष तक कर दिया गया। तो याद रखिएगा कब करा गया है, 1975 में, और खाली एक बार बढ़ाया गया है, ठीक। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु में सेवा सेवा निवृत्त होते हैं? ऑप्शन है साठ, बासठ, चौसठ या पैंसठ। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन 65 वर्ष में। अब आर्टिकल भी देख लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद 124 के दो में के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति जो होती है आयु पैंसठ वर्ष के बाद होती है, मतलब कि पैंसठ वर्ष जब हो जाए तो उसके बाद होगी, ठीक। फिर नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 73 या तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? ऑप्शन है चार वर्ष, तीन वर्ष, छह वर्ष या पांच वर्ष। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन पांच वर्ष, ठीक है। अब देखिए जो भी अनुसूची से रिलेटेड जितने भी आ, मतलब कि पॉइंट्स हैं या अनुसूची जो सीरियल वाइज है उसकी भी एक ट्रिक बनी है, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। मैं सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा जिससे कि अनुसूची से अगर कोई क्वेश्चन आए तो वो भी गलत ना हो, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट है क्वेश्चन, बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ की गलनांक क्या होगी, बताइए। ऑप्शन हो जाएगा घट जाता है, बढ़ जाता है, पहले घटता है और फिर बढ़ता है, या अपरिवर्तित रहता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, घट जाता है। ठीक है, तो दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है, जिस कारण बर्फ पर स्केटिंग करना संभव होता है। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने इलेक्ट्रॉन का आविष्कार किया था? ऑप्शन हो जाएगा Archimedes, Roald Amundsen, J J Thomson, Rudolf Diesel. इसका आंसर हो जाएगा C option, J J Thomson ने किया था। तो देखते हैं कुछ पॉइंट्स। इलेक्ट्रॉनिक की खोज वैज्ञानिक जे जे थॉम्सन ने 1897 ईस्वी में की थी। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन का ऋण आवेशित कण है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, शुष्क बर्फ मतलब कि जो सूखी बर्फ होगी किसको ठोस रूप है, किसका ठोस रूप है? तो ऑप्शन हो जाएगा अमोनिया का, कार्बन डाइऑक्साइड का और नाइट्रोजन का, या फिर ऑक्सीजन का। इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, कार्बन डाइऑक्साइड का। ठीक है, तो शुष्क जो बर्फ है कार्बन डाइऑक्साइड का ठोस रूप है, यह गैस अग्निशमन में प्रयुक्त होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है? ऑप्शन है अग्निशीय वाहिनी, छोटी छोटी आंत, बड़ी आंत या प्रसीका। आंसर हो जाएगा इसका बी ऑप्शन, छोटी आंत। मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबी या लंबा हिस्सा छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन होती है। इसकी लंबाई 6.5 से लेकर 7.5 मीटर के लगभग होती है। ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए शरीर का कौन सा अंग जिम्मेदार है? ऑप्शन है मस्तिष्क, फेफड़े, अस्थि, अस्थिमज्जा या हृदय। इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, अस्थिमज्जा। ठीक है, अब देखिए कुछ पॉइंट है वो देखते हैं। लाल रक्त कोशिकाएं शरीर में हीमोग्लोबिन की सहायता से ऑक्सीजन का परिवर्तन या परिवहन शरीर के विभिन्न ऊतकों या कोशिकाओं तक करती हैं। इनका निर्माण अस्थि मज्जा, हड्डी का मध्य भाग जो हड्डी के अंदर होता है उसको बोलते हैं, में होता है। ठीक है, तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। ये पहला प्रैक्टिस सेट था और डेली हम लोग एक सेट करेंगे जिससे कि 20 अगस्त तक की हम लोग काफ़ी सारा कुछ पढ़ लें। ठीक है, और ये सारा इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड या फिर यही क्वेश्चन या फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन कंफर्म है कि आएंगे आएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।